Hello guys, this is Aarti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट कर दीजिए बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। एक बार कमेंट कर दीजिए ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। और यदि आपको मेरे छोटे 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 ये बच्चा सेशंस यदि अच्छे लगते हैं तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को आप लोग प्ले स्टोर से जाकर बच्चा डाउनलोड ज़रूर करेंगे। ओके, तो आज की क्लास में हम कुछ बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपके लगभग 15 से 20 क्वेश्चन रहेंगे आज की क्लास में, बट ये वो क्वेश्चन है जो एटलीस्ट हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। मतलब यदि साइंस कहीं पर 2 नंबर की आएगी तो बच्चा यही क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। ओके, तो पहला क्वेश्चन क्या है बच्चा कि किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है? किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है बताइए। तो किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन आपका कहा जाता है बच्चा? विटामिन ई को। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या होता है? रेटिनोल। और इसकी कमी से क्या बच्चा? नाइट ब्लाइंडनेस, यानी सूरज ढलने के बाद इंसान को दिखाई देना बंद हो जाता है। ओके, विटामिन ई का केमिकल नेम होता है टोकोफेरोल। और विटामिन सी का केमिकल नेम आपका क्या होता है बच्चा? Ascorbic acid. और विटामिन के का केमिकल नेम क्या होता है आपका? फाइलोक्विनाइन। ठीक है, और इसकी कमी से क्या बच्चा? विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग यानी मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। और विटामिन के की कमी से फाइलोक्विनाइन यानी खून का थक्का नहीं जमता। कौन सा विटामिन रुधिर का थक्का जमाने में सहायक है? कौन सा विटामिन रुधिर का थक्का जमाने में सहायक है बताइए। कौन सा विटामिन रुधिर का थक्का जमाने में आपका सहायक है बच्चा? विटामिन के। और विटामिन बी का केमिकल नेम आपका क्या होता है बच्चा? थायमिन होता है। ठीक है, क्या होता है बच्चा आपका? थायमिन होता है, जिसकी कमी से बेरी बेरी डिजीज यानी कि रोग हो जाता है। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? फटाफट आंसर करेंगे। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? स्कर्वी रोग आपका किस विटामिन की कमी से होता है? तो बच्चा स्कर्वी रोग आपका विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी है, जिसके, जिससे आपके मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी, ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस और विटामिन ई की कमी से मेल और फीमेल दोनों में ही इनफर्टिलिटी आ जाती है। प्रोटीन वॉज डिस्कवर्ड बाय, बताइए प्रोटीन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? फंक के द्वारा, पोलिंग के द्वारा, बर्जीलियस के द्वारा या रॉबर्ट हुक के द्वारा? Protein was discovered by, protein की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी?
देखो प्रोटीन की एक्चुअली में खोज की थी आपके मूलर साहब ने, ठीक है, लेकिन उसको नाम देने वाले थे आपके बर्जीलियस, तो इसीलिए अधिकतर आपको ऑप्शन में बर्जीलियस ही मिलेगा। पोलिंग ने दिया था आपका प्रोटीन का स्ट्रक्चर फॉर्मूला, ये भी आप लोग याद रखेंगे। स्ट्रक्चर फॉर्मूला यानी संरचना सूत्र किसने दिया था आपका? पोलिंग ने दिया था। कैशमियर फंक ने विटामिन की खोज की थी और रॉबर्ट हुक ने किसकी बच्चा आपकी 1665 में कोशिका की खोज की थी। रॉबर्ट हुक ने 1665 में किसकी बच्चा आपकी कोशिका की खोज की थी। अब यदि स्ट्रक्चर की बात करूं तो प्रोटीन जो है बच्चा ये आपका एक कायरल कार्बन से बना होता है। कायरल कार्बन क्या होते हैं? जब कार्बन पर चारों वैलेंसी पर अलग अलग ग्रुप आपके अटैच हो तो उस कार्बन को हम लोग कार्बन कायरल कार्बन बोलते हैं। Hydrogen, amide group, carboxylic group और आपका आर यानी एल्कली ग्रुप, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। Which vitamin can not store in human body? मनुष्य के अंदर इनमें से कौन सा विटामिन आपका स्टोर नहीं हो सकता है? कौन सा विटामिन मानव के शरीर में संग्रहित नहीं होते हैं? बताइए। Which vitamin can not stored in human body? मानव शरीर के अंदर इनमें से कौन सा विटामिन आपका स्टोर नहीं हो सकता है? तो मानव शरीर के अंदर बच्चा कौन सा आपका विटामिन स्टोर नहीं हो सकता है? देखो विटामिन बी और सी। सिंपल सी बात है, यदि मैं विटामिन की बात करूं तो बच्चा दो टाइप के होते हैं, एक फैट सोल्यूबल और एक वाटर सोल्यूबल। तो फैट सोल्यूबल को याद करने की ट्रिक है कीड़ा, यानी vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए। और वाटर सोल्यूबल को याद करने की ट्रिक है बी एंड सी, यानी विटामिन बी और सी किसमें घुल जाते हैं बच्चा आपके? पानी में घुलने वाले विटामिन है। तो पानी में घुलने वाले जो विटामिन होते हैं वो हमारे शरीर से किस बच्चा यूरिन के फॉर्म में, यानी यूरिन में वाटर होता है, तो पानी में घुलने वाले विटामिन हमारे शरीर में कम हो सकते हैं। गाजर का रंग इनमें से किसके कारण नारंगी होता है? बताइए, गाजर का रंग इनमें से किसके कारण आपका नारंगी होता है? तो गाजर का रंग आपका नारंगी किसके कारण होता है? कैरेटीन के कारण होता है। किसके कारण? कैरेटीन के कारण होता है। निम्नलिखित में से कौन से विटामिन आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित होते हैं? निम्नलिखित में से कौन से जीवाणु आंत के, कौन से विटामिन आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित होते हैं? हमारी आंत में एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम है ई कोलाई, जो हमारे शरीर के अंदर फीकल बनाने में भी मदद करता है। ठीक है, क्या बच्चा फीकल बनाने में भी ये आपका मदद करता है। साथ ही साथ विटामिन बी ट्वेल्व और क्या बच्चा vitamin K, vitamin K and B twelve भी बच्चा ये आपका बनाने में मदद करता है। किसमें? हमारी बॉडी के अंदर। ओके, किसके अंदर बच्चा? हमारी बॉडी के अंदर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? सूर्य की किरणों से हमें कौन सा विटामिन आपका प्राप्त होता है? तो सूर्य की किरणों से आप सबको बचपन से एक चीज याद कराई गई है, विटामिन डी।
जिसका केमिकल नेम होता है आपका कैल्सीफेरोल। बट एक्चुअली में आप लोग ध्यान से सुनेंगे थोड़ा सा कि विटामिन डी की कमी से आ, मतलब धूप से हमें विटामिन डी नहीं प्राप्त होता है। आप जो भी खाना खाते हो उसमें विटामिन डी के जो भी रिच सोर्सेज होते हैं उन्हीं से आपको विटामिन डी प्राप्त होता है, ठीक है, उन्हीं से बच्चा आपको विटामिन डी प्राप्त होता है। बट ये इकलौता ऐसा विटामिन है कि यदि आपके बॉडी पर, आपके शरीर पर धूप की किरणें नहीं पड़ेंगी बच्चा, तो ये आपका एक्टिव नहीं होगा। विटामिन डी का केमिकल नेम होता है कैल्सीफेरोल, और इसकी कमी से कौन सा रिकेट्स यानी कि जिसमें हड्डियां तिरछी होनी शुरू हो जाती हैं, ओस्टियोपोरोसिस जिसमें हड्डियों में छेद होने शुरू हो जाते हैं, जिसके इलाज के लिए स्ट्रोंशियम का इस्तेमाल करते हैं, और ओस्टियोमलेशिया जिसमें हड्डियों की डेंसिटी में कमी आनी शुरू हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा आपका क्या होगा। कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तेजी से बनता है? कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तेजी से बनता है बताइए। इनमें से कौन सा विटामिन है जो हमारे शरीर में सबसे अधिक तेजी से बनता है? कौन सा विटामिन है जो हमारे शरीर में, तो मैंने अभी बताया विटामिन डी, जैसे ही धूप की किरणें पड़ेंगी ये आपका बनना शुरू हो जाता है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक एक विटामिन नहीं है? इनमें से कौन सा आपका एक केमिकल नेम है जो किसी विटामिन का नाम नहीं है? Niacin vitamin B three, riboflavin क्या है बच्चा आपका ये vitamin B two, pyridoxine vitamin B six, लेकिन थायरोक्सिन तो आपका एक हार्मोन है जो कौन बनाती है, आपकी थायराइड ग्लैंड बनाती है। चलिए ओके, ये कुछ विटामिन के बच्चा यहाँ पर नाम है, इनके केमिकल नेम है और आपके बच्चा सबसे होने वाली बीमारी है। एक बार आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे फटाफट से सारे बच्चे, जिससे कि ताकि आपको रिवीजन में आसानी रहे। ओके चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है बताइए। इनमें से सबसे ज्यादा विटामिन ए किस में पाया जाता है बच्चा? मैंगो के अंदर। किसके अंदर पाया जाता है? आम यानी मैंगो के अंदर। चलिए, एंजाइम्स आर बेसिकली, एंजाइम्स आपके क्या है बताइए? Enzymes are basically, enzymes are basically, तो एंजाइम्स बच्चा क्या होते हैं? ये आपके प्रोटीन्स ही होते हैं। ये क्या होते हैं बच्चा? आपके प्रोटीन्स ही होते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डन चावल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? गोल्डन चावल में कौन सा, इनमें से कौन सा विटामिन आपका पाया जाता है? विटामिन ए जो होता है बच्चा, ये गोल्डन चावल में आपका सबसे ज्यादा पाया जाता है। किस विटामिन को हार्मोन विटामिन कहा जाता है? किस विटामिन को हार्मोन विटामिन कहा जाता है बताइए।
इनमें से किस विटामिन को हम लोग हार्मोनल विटामिन, यानी हमारे शरीर में विटामिन डी जो है ये बहुत सारे हार्मोन्स बनाने में मदद करता है, इसलिए हम इसको हार्मोनल विटामिन भी कहते हैं। कौन सा विटामिन घाव को भरने में सहायक है? कौन सा विटामिन घाव को भरने में आपका सहायक है? कौन सा विटामिन होता है हमारे शरीर में जो वाउंड हीलिंग में मदद करता है? कौन सा विटामिन है हमारे शरीर में जो वाउंड हीलिंग में बच्चा आपका मदद करता है? तो विटामिन सी हमारे शरीर में वाउंड हीलिंग में मदद करता है। चलिए, कौन सा पोषक तत्व घाव भरने में सहायक है? कौन सा पोषक तत्व घाव भरने में सहायक है बताइए। कौन सा पोषक तत्व आपका घाव भरने में, हमारे शरीर में बच्चा घाव भरने में इनमें से कौन सा न्यूट्रिएंट आपकी मदद करता है? क्या बच्चा? प्रोटीन। कौन सा बच्चा आपका? प्रोटीन। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस विटामिन की कमी से रिकेट्स नामक रोग होता है? तो रिकेट्स किससे बच्चा? विटामिन डी की कमी से। किससे होता है ये आपका? विटामिन डी की कमी से। खट्टे फलों के अंदर कौन सा विटामिन पाया जाता है बताइए। खट्टे फलों के अंदर इनमें से आपका कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो आप सबको रटा हुआ होगा, खट्टे फलों के अंदर कौन सा विटामिन बच्चा आपका पाया जाता है? विटामिन सी जो है बच्चा ये आपका खट्टे फलों के अंदर पाया जाता है। ओके, चलिए, हमारे शरीर में कौन सा विटामिन है जो बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है? हमारे शरीर में कौन सा विटामिन है जो बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने में आपका मदद करता है? तो विटामिन सी, जिसका केमिकल नेम एस्कॉर्बिक एसिड है, ये बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है। विटामिन सी का केमिकल नेम क्या होता है? विटामिन सी का केमिकल नेम आपका क्या होता है? फटाफट आंसर करेंगे चलो। और जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया है एक बार शेयर करेंगे, और जो बच्चे नए हैं बाद में रिकॉर्डेड वीडियो देखते हैं या लाइव देखते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें, बिकॉज बच्चा डेली अपडेट के लिए और इन्फॉर्मेशन के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ओके, तो विटामिन सी का केमिकल नेम क्या होता है आपका? Ascorbic acid. तो आपने देखा बच्चा कुछ बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सबने किए, और बच्चा इसी तरह के कुछ बहुत बेहतरीन क्वेश्चन हम करते हैं अपनी पेड क्लासेस में। तो आप लोग अड्डा 24/7 की वेबसाइट को विजिट करेंगे। ठीक है बच्चा, ये आपकी वेबसाइट है। ठीक है बच्चा, तो ये आपकी वेबसाइट है। आप लोग यहाँ पर जब ऑल कोर्स पर क्लिक करोगे तो आपको गवर्नमेंट जॉब एग्जाम सेलेक्ट करना होगा। आप लोग एसएससी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एमटीएस पर जाएंगे। तो ये बच्चा आपका एमटीएस का लेटेस्ट हमारा एक बैच है और लास्ट बैच है। क्रैश कोर्स और टेस्ट सीरीज इसमें आपको फ्री में मिलेंगी। इसके अलावा अब हमारा कोई बैच आपके एग्जाम तक नहीं आएगा क्योंकि समय ही नहीं है। वाई फोर फोर सिक्स कोड लगाएंगे, मात्र चार सौ अट्ठानवे रुपये में ये आपको मिल जाएगा। Okay ji, but I prefer MTS आपका दोबारा भी आने वाला है, तो बच्चा आप लोग ये महापैक परचेज करेंगे, ठीक है, आप लोग ये महापैक अब परचेज करेंगे। ओके, तो इस पर अभी आपको यहाँ पर विजिबल नहीं है, बट डबल वैलिडिटी भी ऑन हो जाएगी। तो आप लोग वाई फोर फोर सिक्स कोड लगाएंगे तो आप लोगों को कितने रुपए में बचा ये आपको दो साल के लिए, जो डेली आपको एक साल के लिए मिलता है, अब ये आपको बच्चा दो साल के लिए अवेलेबल रहेगा। सारी टेस्ट सीरीज मतलब दो हज़ार पच्चीस तक के एमटीएस के सारे एग्जाम आप इससे दे सकते हो। यदि मैं आपसे बात करूं तो हमारे IB Security Assistant के भी बच्चा बैच आपके आ, बेसिकली आपके आ, अभी लेटेस्ट बैच बैच आया है तेजस आईबी के नाम से, ये भी आपको आठ सौ सत्तर कुछ रुपए में एप्लीकेशन से मिल जाएगा। तेजस आईबी के नाम से ये आपको बैच मिलेगा। बहुत सारे बैचेस हैं जो नए शुरू हुए हैं। आप लोगों को यदि ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो आप इस सर्च बटन पे लिखेंगे जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं और आपसे कूपन कोड मांगा जाएगा, उस कूपन कोड को आप लोग याद रखेंगे Y four four six, maximum discount के लिए आप लोग यही यूज करेंगे। यदि मैं आपसे किताबों की बात करूं तो लेटेस्ट आपकी एग्जाम बुक मतलब आपकी किताबें नहीं है मार्केट में अवेलेबल, तो ये सारी किताबें हैं जो आपके न्यू एग्जाम पैटर्न पर आधारित है। सबसे ज़्यादा बच्चों ने ये तीन किताबें ऑर्डर की हैं और ये आपकी एक गाइड बुक है जो हम पांचों टीचर्स ने आपकी मिलके तैयार की है। तो आप इनमें से कोई भी किताब परचेज कर सकते हैं और कोड आपका लगेगा बच्चा क्या, सेम सेम पैटर्न है आपका किताब परचेज करने का भी, वाई फोर फोर सिक्स एस किसी भी बुक या टेस्ट सीरीज के लिए, और बैच और महापैक के लिए वाई चार सौ छियालीस। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ आप लोग लाइक एंड शेयर ज़रूर करेंगे और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे आपको सेशन कैसा लगा। Bye bye.